कि हालो फ्रेंद्स नमस्कार मैं श्रद्दा एक्सासिप फिर से तहें दिल से आप सब का स्वागत करती हूं आप सब फ्रेंड्स ठीक होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे और मेरे वीडियो को जरूर देख रहे होंगे लाइक कर रहे होंगे और सब्सक्राइब तो मेरे चैनल को जरूर कर लिया होगा और अगर अगर अपने तक नहीं किया है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एक्सासिप फ्रेंड्स और जितना होसा कि आप भी पढ़ें आप सेयर करें ताकि आपकी फ्रेंड्स भी पढ़ते रहें और वीज इस वीडियो क लाब उठाते रहें ठीक है फ्रेंट्स तो जो है हम जो है यह फिर पॉलिटी पे चर्चा करेंगे इसमें भारती राज विश्था से रिलेटेड यह हमारा फोर्थ वीडियो है ठीक है इससे रिलेटेड हमने दूसरा तीसरा फर्स्ट वीडियो डाला है जो कि आई होप आपक तक नहीं देखा है तो आप जरूर देखें ठीक है इसके लिए आप बैल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि इन पॉर्टेंट नोटिक वीडियो संस आप तक मिलते रहें और आप अच्छे से बढ़ाई करते रहें ठीक है फ्रेंट्स तो हम लोग अपने वीडियो पर बढ़ते हैं तो हमारा फस्ट क्वेशन क्या है हमारा फस्ट क्वेशन निम निन खित में से कौन सा मोलिक अधिकार नहीं है तो इसका अंसर आपको पथा होगा संब्ता, जो सुप्रीन कोट ने कई मामलों में ऐसा बोला है कि जो यह हर्ताल का अदिकार नहों अकानूनी और ना नयिक है नहीं है, नहीं को न संभिधान का निल्ध कि निलिक्थ में से का सिंवादत निलिक संभ दो न्मधिघै, तो इसका अंसर क्या है फ्रेंग्स अमुष्य चौदा अमुष्य 14 यह मतलब विदी के सामने सब समान है और विदी के सब को समान सनच्छर मिलेगा इसमें यह चाहिए विदी चौदा ने चरचा की गई है निजिता का अधिकार किस की अधीन आता है तो इसका answer क्या है इसका answer है अनुचे 21 Article 21 क्या है भार्वि सम्यधान के अचित 21 की अंतरगत जो है प्राण और देहिक स्वतंतरता अधिकार है एसी के तहट निजिता का अधिकार आता है तीक है कुछ का है भारत के सम्विधान में सामिलन राज्य निती निदेशक से लिए गई है और एनसे पीछले वीडियो में बताया था कि हमारा युछे संसार विष्व में सबसे बड़ा सम्विधान तल물 भारत का लिखे सम्विधान है जो भारत का लिकित समविधान है और इसमें जो है वो विबीन जगहों से अलग-अलग चीजे जो है कवर करके ली गई है और जैसे कि हम बता रहे हैं आस्ट्रेलिया से हमनों समवर्ती सूची ली गई है युएसे से मूल अधिकार लिये गई है fundamental rights कनाड़ा से ये संघी विवस्था के बारे मिलिया गया है फेजर विवस्था जो होती है वो कनाड़ा से ली गई है रूस से मौली कर्तब लिये गया है fundamental duties जर्मनी से राष्ट्री अपात लिया गया है राष्ट्री अपात के विवस्था जर्मनी से ली गई है और जो बृतेन से है वो संसदी शाषन वेश्था, जो शंसदी शाषन वेश्थ है वो बृतेन से ली गई है, और आये अडरेन से क्या लिया गया है, राजि के नीति निदेशकतत, वे डारेक्टिव प्रिंसिपल्स ओफ स्टेट, टिकें, हमारा नेक्ट कोशिन है, भारती सम तो इसमें इन्होंने बोला था तो इसका एंसर क्या है यह आप सबको पता होगा इसका एंसर है महात्मा गांधी ठीक है महात्मा गांधी ठीक है गांधी जी ने क्या कहा था कि ग्राम राज के माध्य हमसे वो राम राज लाने के संकल्पना की थी ठीक है कि वो एक ऐसे संकल्पना प्रस्तिती थी कि ग्राम राज के माध्य से हम लोग राम राज लाएंगे नेक्स्ट कोश्ट है उपराश्ट पती पदे नध्यक छोता है इसका पदे नध्यक छोता है तो इसका अंसर है राज सभा का ठीक है प्रेंच राजसभा का इसका अंसर है राजसभा ठीक है और यह जो तैस अब विदान के नुछे 189A ठीक है 189A के तहट भारत का जो उपराष्ट पती होगा भारत का जो उपराष्ट पती होगा वो राजसभा का पदेन सभापती होगा ठीक है भारत का उपराष्ट पती भारत का राज राजी सभा का पदेन सभापती होगा ठीक है इस समय जो हमारी उप्राश्ट पती कौन है वेकाया नाइडू ठीक है वेकाया नाइडू इस समय के उप्राश्ट पती है और वही राजी सभा के पदेन सभापती है नेस्ट कोशन है मिनल किसने दो पुण अवदियों तक भारत के उप्राश्पति का पत्थ हुआ है तो इसका एंसर सन्सेवर्ज सचूर्ब डियों स सब्सक्राइब व dalla क्रिश्चन् सब्सक्राइब हुआ हीistant पाच-पाँ साल तक लगबग दो बार तक पून अवदियों तक अपना पत सम्हाला है और यह फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे और 1954 में इनको भारत अतनी से सम्हानित किया गया था फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया एस राधा कृष्णन भारत का राष्टपती किसका एक अभिंव भाग है तो इसका एंसर क्या है संसद ठीक है राज़सबा को उच्छ सधन कहते हैं और लोगसबा को निम्ना सधन कहते हैं इन तीन उचसे मिलकर जो होता है यह संसत बनता है राष्टपती, राज़सबा, लोगसबा राष्टपती द्वारा संसत के लिए 알고- üz्दया का कि कितनी अवधी के लिए होता है राजी सभा के सदश्यू का निर्वाचन कितनी अवधी के लिए होता है तो इसका एंसर एफ्रेंट खłę वर्स ठिक है छे वर्स के लिए ठिक है इसकी अदिक्तम संख्या जो थी we're 250 होती है इसके सदश्चों की अदिक्तम संख्या संख्या निवित्थ होते रहते हैं हर दो दो वर्स पर एक बटा तीन सदस निवित्थ होते रहते हैं तो इसका एंसर क्या है फ्रेंड्स इसका एंसर है 12 सदस ठीक है सदस रहते हैं क्या है कि लोगसभा का त्याग पतर की दिननल्खित इसको संबोधित करेगा ठिक है किसे अपना त्याग पत्र संबोधित करता है तो इसका एंसर क्या है इसका एंसर फ्रेंस उपाध्यक्ष को ठीके उपाध्यक्ष को और इसका जो अनुछेद है अनुछेद 94B के तहर्ट जो लोगसभा का अध्यक्ष है उपाध्यक्ष को और उपाध्यक्ष जो है वो अध्य अपना जो रजिजनेशन लेटर या अपना त्यागपत्र लिखीत रूप से हस्ताक्षर सही तो लिखीत रूप से अपना त्यागपत्र दे सकता है ठीक है उपाध्यक्ष अध्यक्ष को अध्यक्ष उपाध्यक्ष को नेस्ट कुछन है पहले वित्तायो का गठन हुआ था पहले वित्तायो का गठन हुआ था। कौन से सन में कौन से इयर में? 1951 नाइटीन प्तिवन उननिस सो इक्यावन में ठीहा है।सी कप अच्छिता में 1951 में वित्तायों का गठन हुआ था ठीक है और इसकी जो अवधी होती है यह पांच वर्स की समापती के बार जब राश्ट्पती चाहे तो वित्तायों का गठन कर सकता है ठीक है ठीक है अनुच्छे अनुच्छिता पांच वर्स की समापती पर राश्ट्पती चाहे तो वित्तायों का गठन कर सकता है ठीक है पांच वर्स की समापती पर और 1951 में इसका जो है फर्स्ट गठन भता संग लोग सेवा आयो के तदस्यों की नियुकती किसके द्वारा की जाती है तो इसका एंसर राश्ट्पती प्रेशिदेंट ठीक है अनुच्छे तीन सू सूली एक के तहर जो इस संग्छिता आयो के तदस्यों की निवक्ति राष्ट पति करेगा ऐसा लिखावा है ऐसा निश्चत है अनुचो करता है माहाणियावादी कहते है हिंदी में एसी अदिवाण계 sufficient not the Video इसकी जो योगेता होती है वहшите लिए जितनी आप सहती गरत होती है तुछावादी ठीमि उध्यमंस्क्त चीए टार्बसाणि करता है बारत के अच्छेत То डिशुति करता है में इंह्च्ति करता है देश की ससस्त्र सेनाओं का सरवोग्च कमांडर इंचीफ है तो ये भी आपको पता होगा ये है भारत का राष्टपती ठीक है भारत का राष्टपती जो होता है वो तीनो सेना का प्रदान होता है ठीक है जल सेना स्थल सेना वायू सेना तीनो सेना का प्रदान जो देश का प्रतन नागरीक होता है और आपको सबको पता ही होगा वर्तमान राष्टपती श्री रामनात को विंद जी है और दॉक्टर राधियन प्रशाद थे वो तीम कारेकाल तक राष्टपती रहे हैं एकल हस्तानांतरणी मतदान पद्धिती में हर मतदाता व्यक्त कर सकता है कितने उतने विकल्प जितने चुनाव में प्रत्यासी और इसी अधार पे भारत के राष्टपती और उपराष्टपती का चुनाव होता है ठीक है फ्रेंज जो कुछ वच्चे हैं जो हमारे वीडियो को हमेशा देखते हैं उस पे हम कितनी बार बोलें कि अगर कोई भी ना समझ में आए तो जरूर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें तो एक लड़के ने कमेंट किया था कि मैं जूम की खेती की बार में बदाए तो हमने इस पे जूम की खेती की बारे में चर्चा करेंगे ठीक है फ्रेंज तो चली जूम की खेती क्या होती है जूम की खेती एक अधीं प्रकार की कृशी में वीच्छो और मस्पतियों को काड़ कर दिया जता पिसमें पुराने मैथट से लकड़ी वहलो की सहाइता से टु spaghetti करते हैं और रेजव पे वहां की वनस्पति और व्रिच्छों को काटकर वहां सफाई करके एक जगह खेती करते हैं फिर दीरे जब दो साल तीन साल में उसकी उर्वरक्ता मिट्टी की खतम जाती है तो पुलना दूसरी भूमी की तलास में लग जाते हैं ठीके दूसरी भूमी को खोचते हैं वहां इससे स्थानांतृत किरिशी या सिर्टिंग कल्टिवेशन भी कहते हैं ठीके और इस जूमकी खेती के अहर जगह अलग अलगframes है जैसे הוא चैना कहते हैं ठीके जिलनका में से चैना कहते हैं रोडेशा में से मिलपा कहते हैं और इस खेटी में जो इंडिया की बाते हैं जू में वेवर opener का टेहिए हमारे इंडिया में इसका विदेशता ने जुम जो इंडिया महीं हो तरह ए हैं हर जगह इस की मांग है । दीड है थिरए थिरे लेंगे खत्म हो रहा है बिद हो रही है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप लाइक करें हमारे चानल को सब्सक्राइब करें बेल आइकोन को दबाएं तक इन्पोर्टन नोटिफिकेशन आप तक पॉस्ते रहें और आप एक भी वीडियो को मिस ना करें ठीक है फ्रेंड्स मेरी हमेशा यही प्रयास र जरूर इंक्लूड करेंगे तब तक के लिए वीडियो देखते रहें और पढ़ते रहें गुडबाई बबाई